ओम शांति। आत्मा को सतो प्रधान बनाने के लिए अपने को ज्ञान योग का इंजेक्शन देना है। देखो, तमो प्रधान बुद्धि, पत्थर बुद्धि और तमो प्रधान आत्मा, इस सब का असर आपके कर्मों पर बहुत पड़ता है। अगर सतो प्रधानता धारण नहीं की और पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि नहीं बने तो कर्म श्रेष्ठ कैसे होंगे? और अगर कर्म ही श्रेष्ठ नहीं होंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? इसीलिए ज्ञान योग का इंजेक्शन, ज्ञान माना समझ, योग माना याद, जितना combined रहते हैं उतना सही समझ सही जगह काम करती है और कर्म तब जाके श्रेष्ठ बनते हैं। आप श्रेष्ठ कर्म करते हैं या नहीं करते हैं, इसकी पहचान सबको होती है। कोई अपने आप में सोचे कि मैंने तो श्रेष्ठ कर्म ही किए हैं, अब दूसरा नहीं समझ पा रहा तो मैं क्या करूं, ऐसा नहीं होता। श्रेष्ठ कर्म आप करेंगे, कोई एक या दो हो सकते हैं जेलसीवश, ईर्ष्यावश समझ सकते हैं, लेकिन सब नहीं। अगर सब गलत समझते हैं तो कर्मों में वो श्रेष्ठता नहीं है और उसके लिए आपको अपने आप को अलर्ट करना होगा। पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनना होगा और पारस बुद्धि माना इतना श्रेष्ठ चिंतन, इतनी शुभ भावनाएं, इतनी शुभ कामनाएं और संकल्पों में इतनी श्रेष्ठता, उसके आधार पर कर्म श्रेष्ठ होते हैं। इसीलिए Baba कह रहे हैं कि आत्मा को सत्व प्रधान बनाने के लिए अपने को ज्ञान योग का इंजेक्शन देना है। हर एक चाहता है मैं सत्व प्रधान हो जाऊं, मैं सत्व प्रधान बन जाऊं, मेरा चिंतन अच्छा होना चाहिए, मेरी बुद्धि अच्छी होनी चाहिए, मुझे अच्छे संकल्प आना चाहिए, सब कोई चाहता है। पर ये जो करने की बात हमें कही जाती है कि ज्ञान योग पर ध्यान दें, और अगर ज्ञान योग पर ध्यान नहीं होगा तो चिंतन इतना भ्रष्ट होगा, इतना तुच्छ होगा कि खुद में ही खुद को घृणा आने लगेगी कि मैं सोचता कैसा हूं या मैं सोचती कैसे हूं। व्यर्थ चलेगा, इम्प्योर चलेगा, ये यूं ही नहीं चल जाता। उसका कारण है ज्ञान योग की कमी। वो जीवन में है नहीं तो कुछ भी सोचते हैं, कुछ भी बुन लेते हैं। इसलिए आत्मा को सतो प्रधान बनाना है तो ज्ञान योग का इंजेक्शन देना होगा। परिवर्तन आपने अपने आप के लिए करना है। एक जन्म मिला है पूरा कल्प सुधारने के लिए, और उस एक जन्म में क्या कर रहे हैं? तेरी मेरी, इसकी उसकी, बस इसी में समय बीत जाएगा।
समय थोड़ा और उस थोड़े समय में आपको अपने कर्म श्रेष्ठ करने हैं, अपने विचार अच्छे बनाने हैं, बुद्धि सत्व प्रधान बनानी है, पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनना है। ये सब आपको अपने लिए ही करना है या साथियों के लिए करना है? अपने लिए। तो जाके आपके संग का रंग किसी और पे लगेगा, दूसरे के संग का रंग आपके ऊपर नहीं आएगा। इसका बेस एक ही चीज है, ज्ञान योग। ज्ञान योग है तो आत्मा सतो प्रधान होती है, तो पत्थर बुद्धि पारस बुद्धि बनती है, तो श्रेष्ठ संकल्पों की रचना होती है, तब जाके कर्म श्रेष्ठ होते हैं। ऐसे तो हर कोई सोचता है, मैंने किसी के लिए रहम की भावना रख ली तो मैं बहुत अच्छा, मैं बहुत अच्छी आत्मा हूँ। जैसे किसी भूखे को खाना खिला दिया, मैं बहुत अच्छी आत्मा हूँ, मैं पुण्य आत्मा हूँ। ऐसे सोच लेने से पुण्य आत्मा हो जाए। और जो व्यर्थ संकल्प चलते हैं, सिर्फ एक तरफ जाकर अगर अच्छे कर्म कर दिए उसका फल तो मिलेगा, लेकिन सारे ही संकल्प अच्छे चलने चाहिए ना। बुद्धि ऑटोमेटिकली पारस होनी चाहिए। जैसा Baba चिंतन चलाते हैं वैसा ही हमारा चिंतन होना चाहिए, तब जाके हम ऐसे बन पाएंगे। और फिर ये धीरे धीरे भूल जाते हैं कि हमको बनना बाप समान है, और देखते दूसरों को है तो दूसरे के समान ही बनेंगे। जिसको देखोगे उसके तरह बनो। अब किसको देखना है, चॉइस हर एक के अपने अपने हाथ में है। ठीक, तो आत्मा को सत्व प्रधान बनाने के लिए अपने को ज्ञान योग का इंजेक्शन देना है, अपना बुद्धि योग स्वीट होम में लगाना है। अपने आप लगेगा तब जब लगाना आता होगा। जैसे कोई भी आदत आप डालते हो तो फिर वो अपने आप काम करने लग जाती है। इसी तरह से हमें बुद्धि योग पहले लगाना आना चाहिए, फिर उसके बाद ऑटोमेटिकली वो लग जाएगा। तो पहले लगाना है फिर लगता है। कोई भी आदत पहले कोई डालता है फिर डलती है। जैसे कोई इसमें बड़े घबरा जाते हैं, अरे कब तक करे, आत्मा ही नहीं समझ में आती, तो प्रैक्टिस है नहीं, इसीलिए तो ऐसी हालत है। प्रैक्टिस हो तो चिंतन भी श्रेष्ठ हो, विचार भी अच्छे हो, किसी से बहस भी ना करे, किसी से लड़ाई झगड़ा भी ना करे। क्योंकि एक है दबाना और एक है संस्कार को इमर्ज करना, कि हमारे अनादि और आदि संस्कार इमर्ज रहने चाहिए। वो देवताई संस्कार, वो निराकारी संस्कार, वो इमर्ज होने चाहिए। लेकिन जो दबाते हैं वो एक दिन फूट जाते हैं। ऐसे नहीं करना होता, चेंज करना होता है। इंजेक्शन, इंजेक्शन सीधा दौड़ता है अंदर, वो जल्दी असर करता है। इसलिए इसे ज्ञान योग का इंजेक्शन कहा जाता है कि अपने आप को दो, योग में बैठो और ज्ञान बुद्धि में दोहराओ, क्या सुना है उस पर विचार करो, तब जाके परिवर्तन होता है। तो अपना बुद्धि योग स्वीट होम में लगाना है।
ओम शांति।